हेलो बच्चो कैसे हो आई होप आपकी एक्जाम की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी आप मेरे सारे वीडियो लेक्चर को फॉलो कर रहे होंगे मेरे वीडियो लेक्चर बनाने का जो एम है जो पढ़ियास है वो यही है कि आपको केमेस्ट्री और मैथ के सारे चेप्टर बहुत इजी लगे आपको एक्जाम में कोशन को कैसे ठिंक करना है कैसे कोशन को एप्रोच करना है कोशन को कहां पर इंट करना है इसका मैं कम्पलीट आडिया देता हूँ वो भी अपने रफी सर के सिंपल ट्रिक से तो आई होप अगर आपको मेरी वीडियो लेक्चर अच इंटिफिनिट इंटिग्रेशन में आप जो करते थे वो सारे के सारे रूल यहां पर वैलिड हैं स्रिफ इंटिफिनिट इंटिग्रेशन में क्या होता था कि आप इंटिग्रेट करके फंक्शन को छोड़ देते थे अब हमें क्या करना परेगा लीमिट लगा देना परेग और इस function को जब integrate करेंगे तो एक function आएगा जो की x का variable होगा तो उसमें एक बार सबसे पहले upper limit को put कर देना variable के जिएगा तो f of b आ जाएगा फिर बीच में minus sign आएगा ध्यान देना और फिर उसका lower limit को put करना variable के जिएगा तो f of a तो यह एक value आ जाएगी this is called definite integration integration बिल्कुल वैसे ही करना है for example इसको एक example समझते है जैसे 1 से 3 x square dx तो यह definite integration हो गया पिछले lecture में यह 1 और 3 नहीं रहता था तो वो indefinite integration हो गया तो x square का integration x q by 3 हो जाएगा राइट अब आपको क्या करना है value put करना परेगा उपर वाला value उपर ही रहेगा नीचे वाला नीचे रहेगा तो सबसे पहले उपर वाली value जो variable होंगे यहां पर x variable है तो 1 by 3 बाहर निकाल लिए हमने राइट वो एक constant number है x की जगा 3 तो 3 का q और फिर x की जगा 1 तो minus 1 का q इसको solve कर लेंगे तो कितना जागा 26 by 3 तो this is all about your definite integration नाव एक question जो उठता है कि क्या सर हमें फिर से integrate करना परेगा जैसा indefinite में करना परता था तो नहीं बेटा आपको ऐसा नहीं करना है आपको क्या करना है maximum question में properties लगाना है और वो कौन-कौन सी properties है वो भी मैं बताता हूँ तो आपको property पहले लगाने की कोशिश करना है जब यह नहीं लगे तब जाकर कि आपको integration के बारे में सोचना है और integration में बिल्कुल वो सारे rule follow करेंगे जो हम indefinite में करते थे तो इसलिए property पे हमें सबसे पहले ध्यान देना है इसको लगाना अपने को उसके बाद integration क्या हो जागा हमारा easy हो जागा या बहुत सारे case में आपको integrate करने की ज़रूत नहीं परेगी तो property number one a to b f of x dx अगर है तो अगर आप limit को interchange कर तो ध्यान दे यहाँ a lower limit और b आपर यहाँ पे क्या कर दिया b को lower कर दिया और a को आपर अगर limit को interchange करेंगे तो value वही रहेगी सिर्फ sign क्या जाएगा negative कहने का क्या मतलब है जैसे यहाँ पे आपने one से three integrate किया तो कितना है 26 by 3 अगर इसको three से one करोगे तो कितना जाएगा minus 26 by 3 value वही रहेगा सिर्फ sign चेंज हो जाएगा इसलिए property number one easy भी है और important है यह ध्यान रखना है property number two that is very important अगर a to d f of x dx आपको करना हो तो आप चाहें तो function को different interval में break करके भी integrate कर सकते हैं और वही चीज यहां पर समझाने की कोशिश के हमने कि a से d तक करना हो तो पहले a से b तक कर लो फिर b से c और c से d continuous way में आपको different interval में break कर सकते हैं यह property है कहने का क्या मतलब है जैसे यह graph है f of x का अगर इसको आपको integrate करना 1 से 4 में तो यहां पर a केतना हो गया 1 और d केतना हो गया 4 तो 1 से 4 में different interval में इसको break कर सकते हैं जैसे 1 से 2 फिर 2 से 3 फिर 3 से 4 ऐसा या कोई 1 से 3 जागा फिर 3 से 4 it's up to you आपको कैसे break करना है तो property number 2 भी कोई ज़्यादा hard and fast नहीं है that's very simple कि आप integration को different interval में break करकर के भी integrate कर सकते हैं तो इसलिए 1 और 2 तो कोई दिक्कत की बात नहीं है property number 3 that is very very important और सबसे ज़्यादा इसी का use होगा ध्यान देना minus a to a कहने का क्या मतलब है आप कैसे पैचानेंगे कि यह property लगाना है नीचे जो number होगा वही number उपर होगा शिरिफ sign changes होंगे right अगर minus a to a f of x dx है तो इसकी value direct आपको क्या लिख देना 0 इस integration की value 0 हो जाएगी कब जब function आपका odd होगा देना function अगर odd हुआ तो direct integration 0 और अगर even हो गया function अगर even है तो two times देना limit change हो जाएगा 0 से a हो जाएगा फिर two times 0 to a f of x dx now the question is कि सर हम कैसे पैचानेंगे odd function है कि even function very simple x की जगा आपको minus x put करना है that means x को replace कर दो minus x से अगर वो minus of fx के बराबर आ रहा है तो इसका मतलब function odd है फिर अगेन एक example समझते हैं जैसे fx मेरा x cube है तो x की जगा अगर मैं minus x replace करता हूँ तो यह क्या हो जाएगा minus x cube और x cube क्या था अपना ध्यान से देखो fx तो यह minus of fx के बराबर आ रहा है मतलब यह क्या एक odd function है तो ऐसे case में minus a to a f of x dx की जाएगा direct zero similarly even function कैसे पैचानेंगे बहुत simple बहुत easy कि again x की जगा minus x that means x को minus x से replace करोगे और अगर वो fx के बराबर ही आ रहा है मतलब कोई changes नहीं आ रहा है तो function आपका even एक एक जामपल जैसे fx x square लेता हूं तो x की जगा minus x put करो तो फिर भी वह x square रहेगा और यह क्या है function fx तो अगर x को minus x से replace कर रहे हैं वो minus of fx है तो odd और अगर fx के बराबर है तो even और इसमें यह rule लगाना very very important है नाव कहीं कहीं पर कैसा होगा कि आपको दो function का multiplication आएगा तो वैसे case में आप कैसे think करेंगे कि वह even है कि odd है तो very simple trick रफीशन ने उसके लिए लेका आया ध्यान से देखो हम हम यह एजूं कर रहे हैं कि odd को minus मान रहें ध्यान है यह trick का point odd को मैं माइनस एजूं कर रहा हूं और even को plus तो हमें basic रूल आता है माइनस प्लस क्या होता है माइनस और माइनस का मतलब क्या हो गया और तो यह और फंक्शन हो गया और into even odd even function multiplication मारें तो overall वह क्या हो result odd और उसका integration minus a to a में क्या हो जाएगा जीरो वैसे ही minus मानस मतलब odd function और odd function multiplication में होगे तो even हो जाएगा plus minus minus मतलब odd हो जाएगा और plus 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 मतलब even हो जाएगा तो इस simple tricks आप याद रख सकतो कि अगर odd even function का multiplication होगा तो आप कैसे overall पहचानेंगे कि finally वह result odd होगा या even होगा तो एतने सारे point आपको ध्यान में रखना है अभी इस पर बेस में problem ले करके भी आपको समझाता हूं question number one में if fx e to the power cos x into में sin x है for mod x smaller than equal to 2 और 2 है otherwise right इस टाप से function defined है और आपको integration निकारना है minus 2 से 3 f of x dx तो ध्यान से देखो कैसे सोचना है हमें integrate कहां से कहां तक करना माइनस 2 से 3 तो इसको बिलकुल number line पर सोचना है बेटा minus 2 2 3 कहां तो लग क्या हो गया यह origin 0 यह minus 1 यह minus 2 तो इधर 1 2 3 मलब यहां से ले करके यहां तक करना है तो आप मैं क्या सोच रहा हूं कि पहले minus 2 से 2 तक चला जाओ इससे क्या फायदा होगा minus a2 a वाला concept बन जाएगा हो सकता है कि वो function और निकल जाए तो integrate ही ने करना पड़े तो ऐसे आपको definite में think करना पड़ेगा तो वी केन राइट minus 2 2 3 f of x dx is equal to minus 2 2 2 f of x dx plus 2 2 3 f of x dx तो यह अगर आप ध्यान से देखो तो मैंने property number 2 लगा दिया अब यहां पर ध्यान से सोचना है minus 2 2 2 में function जो है वो यह वाला लेना पड़ेगा क्यों क्योंकि ध्यान से देखो mod x is smaller than equal to 2 that means x की value minus 2 से 2 हो सकता है उसमें यह function defined है तो क्या हो जाएगा यह e to the power cos x into sin x right dx यह minus 2 2 2 में फिर plus 2 से 3 में 2 के बाद कैसे defined है तो constant 2 dx हो जाएगा अब यहां पर इसको भी integrate नहीं करना है Always definite में आपको सोचना है ध्यान से देखो अगर cos x के बाड़े में बात करूं तो यह even function होगा क्यों क्योंकि x की जगा अगर minus x put करता हो तो parce of minus x sin x के बाड़े में बात करें तो यह one function है कैसे göz кी जगा minus x put करेंगे तो यह minus of sin x हो जाएगा और अभी हमने आपको बताया कि ये एक तरह से even वाले को plus मानते हैं, odd वाले को minus plus minus, minus 2 function का multiplication है, minus हो गया मतलब एक odd function हो गया, overall ये तो odd function का integration क्या हो गया, 0 minus a to a में, तो वो property number 3 लगा दिया, अब यहाँ पर 2 to 3, 2 dx है, 2 a constant है बाहर आ जाएगा, और dx का क्या हो जाएगा, x, और limit कहां से कहां तक, 2 से 3 तक, तो एक बार x की जगा 3, minus, फिर x की जगा 2, तो 3 minus 2, 1 हो गया, तो 2 into 1 केतना हो गया, 2 your option will be b, तो ध्यान से समझो कि मैं एक ही problem में सारे concept को use कर लिया, अगर ध्यान सार देखो तो ताकि आपको समझ माए, आप एक कदम आगे रहो question number 2 में, 0 to 4 mod of 2x minus 5 dx उसका value बताना है, तो ध्यान से देखो, ऐसे problem को कैसे think करना है जब भी mod वाले आए, तो आपको थोड़ा careful रहना है, graph draw करने की कोशिश करना है, reason, क्योंकि you know कि ये वाला जो value है, वो x is equal to 5 by 2 पे 0 हो जाएगा, right, अगर x की value 5 by 2 put करोगे, तो ये 0 हो जाएगा, तो इसलिए graph इसका draw करने की कोशिश करो, चुकि हमें 0 से लेकर के 4 तक जाना है, तो ये 0 हो गया, यहाँ पे कहीं पे 4 होगा, और बीच में कहीं पे आ जाएगा, आपका 5 by 2 that means 2.5, तो ध्यान से देखो, अगर 0 put करेंगे, तो 0 पे value कितना हो जाएगा, 5 मतलब यहाँ से start हो रहा और ये state line है, और 2.5 पे ये 0 हो जाएगा, और 4 अगर put करोगे, तो 2 for the 8, 8 minus 5 3, तो ये value कहां तक जाएगा, 3 तक, ये आपका 5 है, और ये value जो है वो 3 है, यहां तक जाएगा, that means यह ऐसे आएगा, तो ये graph है आपका ध्यान से देखना, और integration मतलब area ही होता है, तो आप direct आप बिना integrate के होई कर सकता, तो ध्यान से देखो, तो ये right angle, triangle बन गया, तो क्या हो जाएगा, ये वाला area A1, A1 आपका हो जाएगा, half into base, ध्यान से देखो, तो 5 by 2, और height 5, तो ये कितना हो गया, 25 by 4, वैसे ये area A2 अगर निकालू, तो half, base अगर आप ध्यान से देखो, तो 4 minus 2.5, तो केतना हो गया, 1.5 मतलब 3 by 2, और height केतना है ये, 3, तो ये 3, तो ये हो गया, 9 by 4, दोनों का add कर दो, 34 by 4, that means 17 by 2, your option will be D, अगर किसी को integration के through करना है, तो कर सकते हैं, लेकिन द्यान रहे, interval में break करना पर रहा है, तो पहले हम कहां से कहां तक जाएंगे, 0 से 2.5 तक, क्यों, क्योंकि 0 से 2.5 में function decreasing है, और यहां पर change हो रहा है curve का nature, तो इसलिए आपको द्यान रखना है, और 0 से 2.5 में, ये जो mod है, वो negative sign के साथ open करेंगे, क्योंकि mod always एक positive value होता, तो क्या हो जाएगा, यह minus of 2x minus 5 dx, एक ही हो जाएगा, फिर plus, कहां से कहां तक, 2.5 से 4, 2.5 से 4 में ये value positive हैगी, तो as it is open हो जाएगा, 2x minus 5 dx, तो आपको ऐसे करेंगे, तो भी यही आएगा, तो कहने का उतला है, कि आपको हर तरीके से think करने आना चाहिए, वैसे problem number 3, that is again important, minus 1 से 3 तक integrate करना है, cot inverse this plus cot inverse dx, but we know कि cot inverse of x plus tan inverse of x क्या होता है, pi y 2 के, ध्यान रहे, दोनों angle क्या होना चाहिए, same, x x होना चाहिए, और we know कि जो tan inverse x होता है, cot inverse of 1 by x भी होता है, तो अगर आप ध्यान से देखो, तो यह cot inverse को मैं लिख सकता हूँ, tan inverse of that, तो इसको, अगर आप ध्यान से देखो, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, tan inverse of x upon x square plus 1, उल्टा हो जाएगा, अब ध्यान से देखो, दोनों का angle सेम हो गया, cot inverse x plus tan inverse x, तो यह value actually में क्या हो गई, pi y 2, तो कभी कभी ड़ाने के लिए, बहुत भयानक सा function दिखा सकता है, आपको ड़ना नहीं है, क्यों, रफी सर आपके साथ हैं, तो pi y 2 हो गया actually है, तो यह pi y 2 dx, तो pi y 2 एक constant है, बाहरा जाएगा, dx का integration x, और limit कहां से कहां तक, minus 1 से 3, तो यह क्या हो जाएगा, pi y 2 times of x की जाएगा 3, minus, फिर x की जाएगा minus 1, यह दियान रखना, तो यह pi by 2 into 4, तो यह केतना हो गया, 2 pi, so your option will be c, तो इस तरीके से आपको think करना है, question number 4 में, let एक function है, f r to r, that means domain भी आ रहे हैं और range भी आ रहे हैं, वैसी g function भी r to r में continuous function है, तो इसका limit value बताना आपको, इस integration का, तो दियान से देखो, minus pi y 2, pi y 2 है, तो इसलिए मैं think करूँगा, minus a 2a वाला है, तो odd even पहचानने की कोशिश करूँगा, तो odd even कैसे पहचानते है, x की जगा क्या put करना है, minus x, तो दियान से देखो, यहाँ पे x की जगा क्या put किया, minus x, right, फिर plus, x की जगा minus x, already minus था, तो क्या हो जाएगा, plus x, right, this function into, फिर वैसे यहाँ पे, तो x की जगा minus x, minus था, जी, और वो minus minus, पलस हो जाएगा, अब ध्यान से देखो, तो यह चीज़े तो वैसा हो गया, 2 पलस 3 लिखो, या 3 पलस 2, एक ही बात है, तो यह तो सेमी बात है, यहाँ पे ध्यान से देखो, तो minus of अगर ले लूँ, तो क्या हो जाएगा यह, जी ओफ x minus, जी ओफ minus x, अब उसके बाद आप ध्यान से देखो, तो अभी यह function बन जाएगा फिर से, यह पूरा एक function था, multiplication में, तो यह minus sign बाहर आ गया, तो यह minus of fx हो गया, मतलब यह function overall क्या है, यह पूरा, overall एक odd function है, और odd function है, तो integration क्या हो जाएगा, 0, so your option will be d, तो इस तरीके से आपको ठिंख करना है, वैसी question number 5 में, minus pi by 4 से pi by 4 है, तो again, same बही बात है, minus a2 है, तो मैं ठिंख करूँगा एक बार, तो आपको क्या करना परेगा, एक्स की जगा, minus x, तो पहले इसको replace करो, x की जगा, minus x किया, x की जगा, minus x किया, divided by e to the power minus 2x minus 1, अब इसको थोड़ा सा solve कर लो, तो द्यान से देखो, इसको solve करेंगे, तो क्या जाएगा, द्यान से देखो, यह minus x है, sine of minus x, minus sine x होता है, तो यह minus minus plus होजागा, तो यह तो x sine x आजाएगा, अब यहाँ पे e to the power minus x को क्या लिख सकते हैं, 1 by e to the power x, यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, 1 by e to the power 2x minus 1, इसका LCM लो तो द्यान से देखो, क्या हो जाएगा, 1 minus e to the power, तो यह 1 by e to the power x x sin x और नीचे में ध्यान से देखो तो 1 minus e to the power 2x राइट 1 minus e to the power 2x और वो e to the power 2x उपर चला जाएगा तो लिख दे रहो तो ध्यान से देखो overall यह क्या हो गया एक कट जाएगा तो e to the power x x sin x नीचे में अगर मैं minus common ले लेता हूँ तो ध्यान से देखो इसको लिखोंगा मैं e to the power 2x minus 1 तो आप ध्यान से देखो यह एतना तो आपका क्या था y function fx था और सिर्फ क्या गया minus sign that means यह क्या हो गया एक odd function है ध्यान से समझे ना x की जगा minus x replace किया थोड़ा सा उसको simplify किया तो वो finally किसके बरावर आगया ग्यान की बात और that is very important ध्यान से समझना इस type के भी बहुत सारे question आपको मिल सकते हैं और यह concept को हम use करेंगे जैसे यहाँ पर integration 0 से pi by 2 sin 5 x by 2 sin x dx है तो यहाँ पर ध्यान देना है कि यह angle half है और यह angle full है x है तो दोनों को एक में convert करना परेगा तो sin x को मैं क्या लिख सकता हूँ द्यान से देखो तो 2 sin x by 2 into cos x by 2 लिख सकते हैं यह तो sin 2 x हो जाएगा यही आ जाएगा क्यों ऐसा है क्योंकि x by 2 के form में था तो यह integration क्या हो जाएगा द्यान से देखो 0 से pi by 2 sin of 5 x by 2 और sin x को क्या लिख देंगे 2 sin x by 2 into cos x by 2 यह 2 एक constant है बाहर जाएगा 0 से pi by 2 द्यान से देखो तो यह हो गया sin 6 x by 2 into cos x by 2 अब जो concept है जो ग्यान की बात में करना चाहरा हूँ वो यह है कि यहाँ पे अगर मैं sin x by 2 को t put करता हूँ तो द्यान से देखो दोनों साइट differentiate कर देंगे तो क्या हो जाएगा cos x by 2 और x by 2 का differentiation 1 by 2 dx किसके बरावर हो जाएगा dt तो द्यान से देखना cos x by 2 into dx क्या हो जाएगा 2 dt तो इसको अब हम change करेंगे तो यह 2 times of integration sin x by 2 को अपने t put क्या तो यह हो गया और cos x by 2 dx क्या हो जाएगा 2 dt ध्यान देना यह substitution method वाला यहां भी लगा सकते हैं यह 2 फिर से बाहर आजाएगा तो यह क्या हो जाएगा 4 times of t की power 6 dt तो अब ध्यान देना है कि limit क्या put करें तो limit भी अब change होगा आपने sin x by 2 को t माना है तो आपका function x का था तो यहाँ पे ध्यान से देखो x की जगा 0 put करतें तो 0 put करोगे तो sin 0 0 तो t की value क्या होगे 0 तो limit भी change हो जाएगा यही ध्यान देना यही ग्यान की बात का important point है और वैसे जब x की जगा pi by 2 put करेंगे तो sin pi by 4 sin pi by 4 केतना होगे 1 by root 2 तो यह limit change हो जाएगा 0 से 1 by root 2 that means जो function आप substitute करोगे तो फिर limit वाला value भी put कर करके उसकी value को change कर देना या तो ऐसे कर सकतो या फिर फिर t को उसमें लिखो और फिर value निकालो तो बात वही होगी तो यहाँ पे easy हो जाएगा तो direct यह क्या हो जाएगा 4 times of t की power 7 by 7 और limit 0 से 1 by root 2 तो यह कितना हो जाएगा दियान से देखो 4 into 0 put करेंगे तो 0 ही हो जाएगा तो यह 1 by 7 और यह 1 by root 2 का power हो जाएगा आपको 7 तो you know कि root 2 जो हो जाएगे वो दो बार multiply करेंगे तो 2 हो जाएगा तो 3 वाले में तो यह कैसे निकलेगा दियान से देखो 4 by 7 into 1 by 2 2, 2, 2 और 1 root 2 बच जाएगा तो दियान से देखो यह cancel हो जाएगे तो यह 1 by 14 root 2 that is option C हो जाएगा तो यह इस तरीके सा आपको think करना है तो इसमें point यह था कि जब आप substitution method यूज करेंगे तो limit भी उसके according change कर देना यहां फिर नहीं करोगे तो फिर finally इसको put करना परेगा यहां पर t की जगह क्या जाता फिर sin x by 2 की power 7 फिर आप value put करके भी कर सकतो बात वह ही रहेंगी तो यह point है ज्यान की बात में दूसरा point that is very important even function जो होता है वह axis either y axis या x axis के बात symmetric होता है तो यहां पर y देखाने के हमने कोशिश के क्यों क्योंकि 1 पर जो value होगी y value minus 1 पर होगा तभी even function बोलेंगे तो always यह axis के बात symmetric होगा तो यह point लिखा है और जो odd function होगे वह y is equal to x line के क्यों क्योंकि जो value 1 पर होगी वह value minus 1 पर negative माने चाहिए तो क्योंकि x को minus x से replace करेंगे तो value से होने चाहिए लेकिन sin opposite होने चाहिए तो इसलिए y is equal to x line के बात वो function symmetric होगा जबकि even वाला axis के बात symmetric होगे उसी को यहां पर समझा है जैसे cos x q एक even function है क्योंकि ध्यान से देखो तो यह axis y axis के बात symmetric है जैसा इधर है वैसा इधर है वैसे ही sin x q odd function है क्योंकि ध्यान से देखो तो यह y is equal to x line के बात symmetric है तो इसलिए यह एक odd function है x square आगेन आप देखो axis y axis के बात symmetric है जैसा इधर वैसा इधर तो इसलिए even function है वैसे ही x q तो यह y is equal to x line के वाट symmetric है क्यों क्यों कि अगर इधर जो value होगी तो minus 1 पर उसकी value उतना ही में होगी लेकिन negative होगी तो यह चीद ध्यान रखना यह ग्यान की बात में important point है ग्यान की बात में point number 3 that is very very important 0 से pi by 2 ध्यान दे यही limit होना चीए 0 से pi by 2 sine की power nx हो या फिर cos की power nx हो इन दोनों में से कोई भी हो n कोई भी integer value हो सकती है तो इनका integration direct आपको यह ध्यान में रखना है जो भी n होगा उपर में n-1 n-3 odd number आपको minus करते जाना है और नीचे में n और फिर even number minus करते जाना है till last और into k k क्या हो सकता है अगर n की value even होगी तो k pi by 2 put कर देना है और अगर n की value odd होगी तो k 1 put करना है एक example समझ लेते हैं 0 से pi by 2 sine 10x dx तो यह इस type का जब भी आपको करना हो आप quickly आप कैसे करेंगे तो simple इस trick से द्यान से देखो 10 आ गया राइट तो आपको क्या करना पड़ेगा 10-1 तो कितना हो गया 9 n-1 फिर odd power फिर 10-3 तो 7 फिर 5 फिर 3 फिर 1 तक आ जाएंगे राइट और नीचे में n 10 है उसके बाद even power माइनस करना राइट तो 10-2 तो 8 फिर 10-4 तो 642 तक चले जाना इस type से और चुकि यहां पर 10 एक even नंबर है तो इसलिए पाइवाई 2 तो इसको multiply कर लेंगे तो 63 पाइड़ बाई 512 हो जाएगा तो यह कहने का मतलब है यह धियान रखना डारेक्ट वैसे ही अगर साइन और कॉस मल्टिप्लिकेशन में आरो पावर अलग अलग भी हो यह सेम हो चलेगा एन और एम पावर है जीरो से पाइवाई 2 होना चाहिए यह धियान रखना है तो ऐसे केस में ऊपर वैसा ही करना है एन में से और नंबर मानस करना है वैसे ही एम में से भी और पावर एसे और नंबर मानस करना है नीचे में क्या करना है इन दोनों को जोर देना है एम और एन को और उसके बाद एवेन वाला नंबर 246 यह मानस करना है अगर एम और एन ध्यान देना यहां पर एम और एन दोनों ही इवेन होना चाहिए दोनों इंडिविजली अगर एवेन है तो के की वैलू पाई वाई टू लेंगे अगर उन में से कोई भी एक और निकल गया या दोनों ही और है तो फिर के की वैलू वन लेंगे एगेन एक एक जांपर से समझते हैं 0 से πाई वाई 2 साइन 4 ठीटा इंटू कॉस 6 ठीटा डी ठीटे का इंटिग्रेशन तो द्यान से देखो यहाँ पे यह इस टाइप का ही है तो यहाँ पे 4 है तो द्यान से देखो क्या करेंगे 4 माइनस 1 तो 3 फिर 4 माइनस 3 तो 1 यहीं तो गोगे राइट वैसे ही 6 है तो 6 माइनस 1 5 6 माइनस 3 3 और 6 माइनस 5 तो 1 उपर यह हो गया नीचे में M पलस N 6 4 10 हो गया तो 10 फिर 2 माइनस करेंगे 8 6 4 2 ऐसे और चुकि यह भी इवेन है और यह भी इवेन है दोनों इसलिए इन्टू में पाइवाइ 2 इसको सौर्व कर लेंगे तो 3 पाइवाइ 512 आजागा तो यह दोनों ग्यान की बात जो है वह वेरी इंपोटेंट है यह ध्यान रखना है लिमिट का भी ध्यान रखना है यह वाइट होगा तभी ऐसा हम कर सकते हैं और एक साइन और कोस्मिया लग लग होगा तो कैसे लगाएंगे दोनों मांटिप्लिकेशन होगा तो कैसे लगाएंगे तो आई होप मेरा यह परियास आपको समझमाया होगा अगर यह वीडियो लेक्चर आपको अच्छा लगता है इससे आपको हेल्प होता है तो इसको जुरू लोगों में शेर किजिए थैंक यू